तो इसमें गिल्ली डंडे का यूस किया गया है इसके लावा बांटी है भौरा है बहुती डिफ्रेंट मूर्ति कला है यह बहुती इको फ्रेंडली गणेज जी की मूर्ति यहां आपको देखने के लिए मिलने वाले तो आज का यह वीडियो बहुती अच्छा है तो फिलाल आ अच्छेदिगर और चाथिजगर के बाहर तक यह जाते हैं तो सभी को मैं आपको डीटेल से बताने वाला हूँ तो वीडियो में आप बने रहे हैं साथ में अगर आप चैनल में पहली पर आ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रास कीज़े ताकि ऐसा इंट आपको पार्म नहीं पहुंचाते यह गण्यजी की मूर्ति का बारे में मैं आपको बता दू तो यह सिंघ्घड़े से और इसके लावब हो बहुती और चीजों से बना हुआ है जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा रहा हूं तो सिंघ्घड़े का सबसे यादा यूज कि और इसके लाव यह आप देख सकते हैं भाह उती Metro ट अफिक कि आपको गडड ही कि मूरथी देखने के लिए मिल जाएगी यह चाहन्व् Mission बनी वही गणेजी की मूर्ति है तो भहूती डिफ्रेंट टाइप की मूर्तियां आपको यहां देखने के लिए मिल जाएंगे कर दो कैका ठीजा झाल झाल तो यह जो मूर्ती बनी है वो मूंग की है और इसके बारे मैंने आपको पहले ही बताए था यह चावल से बनी हुई मूर्ती है इसके लावा यह आप देख सकते हैं जमार और बाजरा से बनी हुई मूर्ती है इसके लावा यह जो मूर्ती आप देख रहे हैं वो मटर और अरह रहो गया इसके लवका अंच जो बांटी जो होता है च्छतिस गड़ी में जिसे बांटी कहा जाता है और बहुरे से बने वी मूर्ती है और इसे जो है च्छतिस गड़ के जो खेल मौचसाव जो होता है उसमें इसको रीप्रेजेंट किया जाता है तो ये जो है बहुत जादा special है और 36 गड़ को represent करके इसे बनाया गया है यह जो है 36 गड़ Olympic में जाएगा और 36 गड़ Olympic को represent करने के लिए इस मुर्ती को निर्माण किया गया है तो यह आप देख सकतें 36 गड़ Olympic को represent करेगा यह मुर्ती और इसको आप देख सकते हैं यह मौली धागा से बने हुआ मूर्ति यह मूर्ति मोतियों से बने हुई है बहुत ज़्यादा शाइनिंग करते हो आपको नजर आएगा सो गैस यह जो मूर्ति है वो इको फ्रेंडली है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ तो यह क्राफ्ट पेपर से बने हुई गड़ेश जी की मूर्ति आपको देखने के लिए मिल रही है एड्रेस के बारे मैं बात करूँ तो यहां का जो एड्रेस है बगवतरिया रहपूरा आप सर्च करेंगे तो आपको यहां का लोकेशन मिल जाएगा और आपको वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं आपका बहुमूली समय देने के लिए धन बढ़े हां टीज़ जाए बात करेंगे ज़र आपको यहां का लिए मेंटे रहां का झाल झाल झाल